Hello everyone, very good morning all. स्वागत है आपका एक बार फिर से defence wallah cds AFCAT के सेशन में, जिसमें मैं आपके साथ लाता हूं रोज daily current affairs सुबह नौ बजे के सेशन में। I hope आप सभी लोग यहां पर उपस्थित होंगे और अपनी सभी कॉपी पेन किताब के साथ जुड़ चुके होंगे सेशन में। अपना मैप इकट्ठा कर लीजिएगा और पुरानी न्यूज़ पर आपकी कितनी रिकॉल करने की क्षमता वो भी जान लीजिएगा, और न्यूज़ को सुना है या नहीं अभी तक उस पर कैसे करंट अफेयर आपसे डील किए जाएंगे वो भी मैं बताऊंगा आपको, और बहुत सारी चीज़ें डिस्कस होंगी। तो होपफुली सभी लोग आ चुके होंगे डेली के सेशन के साथ अपने। और यहाँ पर आपके दो इंपॉर्टेंट सेगमेंट आपका इंतजार करते हुए, जिसका नाम है ग्रेनेड और लाइन माइन। सो आप उसको जानते होंगे, बेहतरीन तरीके से आप उसके क्वेश्चन कर रहे होंगे और एग्जामिनेशन में उसके क्वेश्चंस को आप जानते होंगे, ठीक है। तो सभी लोग जल्दी से आ जाएं। वेरी गुड मॉर्निंग। यहाँ पर आ चुके हैं सृष्टि, सार्थक, गुड मॉर्निंग, जय हिंद। दीपक चौहान, जय हिंद। सभी को गुड मॉर्निंग एंड जय हिंद। तो जितने भी लोग आ जाएं जल्दी से अपनी प्रेजेंस दर्ज करा दें कि वो पहुंच चुके हैं सेशन में और यहाँ पर अब सभी लोग उपस्थित हैं। तो जल्दी से कमेंट करें अपने यहाँ पर जो जो लोग आ चुके हैं, फिर हम स्टार्ट करते हैं सेशन आज का, राइट। तो जल्दी से आ जाएं, देखते हैं कौन कौन से लोग आ चुके हैं यहाँ पर। एक एक करके अभी देखिए कितने लोग आ चुके हैं, मैं देखना चाहूंगा कितने लोग हैं यहाँ पर। और तो तो यहाँ पे हैं प्रतिभा हैं, प्रणव काले हैं, सृष्टि हैं, देसी जाट, राम राम जी, राम राम सभी को। और जो भी लोग हैं जल्दी से आ जाएंगे, बेहतर है, जिससे कि वो लोग यहाँ पर सेशन कर पाएं आराम से और अपने इम्पोर्टेंट न्यूज़ और अपने अपडेट्स को शेयर भी कर पाएं। तो सभी लोग आ चुके हैं, एक बार जल्दी से जुड़ जाएं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं, स्टार्ट करते हैं। रोहित आ चुके हैं और जितने भी लोग बाकी लोग हैं उनको मेरी आवाज क्लियर आ रही नहीं आ रही है? विवेक जायसवाल, विनय यादव, स्वालिन खान आ चुके हैं और विनय यादव भी तो हैं। गौरक्ष आ चुके हैं। आज डिफेंस एनडीए पर लेक्चर है ना? बिल्कुल है बेटा गौरक्ष वेस के आज वहां पे लेक्चर होगा, शाम को छः से आठ होगा, ठीक है। तो यहाँ पे बिल्कुल ध्यान रखेंगे और ये भी ध्यान रखेंगे कि आपका यहाँ पर 16 ऑफ दिसंबर 2023 की आपकी आज की न्यूज़ है यहाँ पर, तो जल्दी से आएंगे। तो देखो यहाँ पे कहा गया एक्टिविस्ट अली अबू अमवाद और यहाँ पे है pianist Daniel Barenboim, Indira Gandhi peace prize इनको मिला हुआ है। जानेंगे इंदिरा गांधी पीस प्राइज की पूरी डिटेल क्या होती है, डिटेल कैसे उसमें होती है सारी चीजें। और दूसरा इस प्राइज को किसे दिया जाता है ये भी जानेंगे, ठीक है। यहाँ पर दूसरा बता दें, ऑस्ट्रेलिया में एक साइक्लोन आया है, अभी आपने देखा इंडिया में कुछ दिन पहले आया हुआ था, ऑस्ट्रेलिया में एक साइक्लोन आया है। आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया में साइक्लोन का लोकल नाम क्या होता है। दूसरा यहाँ पे जैस्पर के बारे में जानेंगे, जैस्पर उसका नाम रखा गया है, किसको हिट कर रहा है, किस कोस्ट पे जा रहा है वो, क्योंकि आप जानते होंगे ऑस्ट्रेलिया में चारों तरफ से कुछ ना कुछ ओशन है, वाटर बॉडी है, एक तरफ इंडियन ओशन, एक तरफ पैसिफिक ओशन। तो मैप निकाल लीजिएगा अपना।
टेलीग्राम पे चैनल नहीं मिला बेटा, अभी मिल जाएगा, दो मिनट रुको जरा, मिल जाएगा। और दूसरा गोपाल भार्गव स्वर्ण एज अ पूछा गया प्रोटेम स्पीकर है, तो ये प्रोटेम स्पीकर कौन होते हैं और क्या काम होता है प्रोटेम स्पीकर का, कॉन्स्टिट्यूशन में इनका जिक्र कहाँ पे किया गया, सारी चीजें हम डिस्कस करेंगे आपसे, ये भी जानेंगे। और इनको कौन अपॉइंट करता है, इनको क्या करते हैं, क्या कंडीशन होती है इनकी। Biden wouldn't be Republic Day chief guest, मैंने आपसे डिस्कस भी किया था। आपका शेड्यूल जो आपका है समिट का इन जनवरी क्या हो गया, क्वाड का जो शेड्यूल है वो पोस्टपोन हो गया, क्वाड क्या है, क्वाड में कौन कौन से देश शामिल हैं, ये सारी चीजें डिस्कस करेंगे। होपफुली आप सभी लोग इस पर बहुत ध्यान से, एक घंटे का समय से कम लगेगा समय, तो आप देख लीजिएगा। डेक आपका यहाँ पे अजरबैजान के बारे में बात किया, कल मैंने बात किया था अजरबैजान आपका जो कोप 29 होने वाला अजरबैजान में, 28 यूएई में हुआ, अजरबैजान में क्यों हो रहा है ऐसा ये भी जानेंगे। और दूसरा नासा के ऊपर जानेंगे, नासा का जो मिशन है यहाँ पर जिसका नाम क्या है, पेस, उस पर भी बात करेंगे। जिन लोगों को सेशन नहीं मिल रहा है यहाँ पर, बेटा न्यूज पहले ही मत बताओ, अबाउट द न्यूज तो बताएंगे कि आज के सेशन में क्या क्या होने वाला है, उससे जुड़ा हुआ एमसीक्यू देंगे तो वो बिल्कुल इससे अलग है, इसमें आप आंसर मत पाओगे, आंसर पा जाओगे। थोड़ा बहुत आइडिया लगना चाहिए ना कि आज के सेशन में डिस्कस क्या होगा, जिससे कि आपके अंदर बनी रहे एक जागरूकता। और इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें हम डिस्कस करते हैं यहाँ पर, ऐसा नहीं कि आपको न्यूज बता दिया तो आप जान गए। ये न्यूज तो आपने पेपर में पढ़ी ही होगी, आज ही का पेपर होगा, तो आपने जो पेपर में पढ़ा रखा तब भी जवाब नहीं आता, क्योंकि हम इससे और भी बेहतर क्वेश्चन देने की कोशिश करते हैं। ये तो आपको मिलेगा ही, साथ में इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें क्वेश्चन में होती हैं, वो आपके लिए बेहतरीन होती हैं। कोई चीज छुपा नहीं, ऐसा कोई ज्ञान में नहीं लाता जो ज्ञान दुनिया से बाहर है, वो यहीं से है। बशर्ते मैं आपको देता हूँ कि अगर न्यूज इस तरह दिखे तो आपको करंट अफेयर किस तरह तैयार करना है, ये बताने का मेरा प्रयास होता है, ठीक है। आप आंसर बहुत बेहतरीन बताओगे, डोंट वरी, और देखना सही भी बताओगे गलत। रोहित वाई एडिट जो कह रहे थे आपका चैनल नहीं मिला, चैनल बेटा ये है ज्योग्राफी बाय संजय मिश्रा लिखोगे, S A N G I M I S H R, तो आपको यहाँ पे टेलीग्राम में चैनल मिल जाएगा, वहां पे सारे अपडेट भी आपको मिल जाएंगे। क्लियर है ना बिल्कुल? चलिए तो चलिए स्टार्ट करते हैं। चक्रवात जैस्पर किस देश को प्रभावित किया है? तो जैस्पर के बारे में क्वेश्चन तो जान जाओगे। जैस्पर ने ऑस्ट्रेलिया के किस हिस्से को प्रभावित किया है? मैप आपने देखा होगा, ऑस्ट्रेलिया के किस, जैसे आपसे पूछा जाए इंडियन ओशन में जब इंडिया में साइक्लोन आते हैं तो कुछ साइक्लोन आपके अरब सागर में आते हैं, अरेबियन सी में, कुछ बे ऑफ बंगाल में आते हैं, कुछ पर्टिकुलर स्टेट को हिट करते हैं, कुछ दूसरे स्टेट्स को हिट करते हैं। कौन से साइक्लोन अभी इस साल में देखने को मिल चुके हैं आपको? बहुत सारे साइक्लोन इंडियन ओशन में आए, जिसमें कुछ आपके कहाँ रहे, कुछ आपके अरेबियन सी में रहे, कुछ इंडियन ओशन में रहे। तो यहाँ पे आंसर आपको सिंपल पता है कि आंसर आपका बी हो जाएगा, लेकिन आपको यहाँ पे और भी चीज जाननी है। साइक्लोन की पहचान कैसे करते हैं? साइक्लोन अगर हम देखेंगे यहाँ पर तो साइक्लोन की सबसे बड़ी पहचान क्या है? साइक्लोन का जो नॉर्दर्न हिस्सा वो क्या है?
साइक्लोन का। साइक्लोन का नॉर्दर्न हिस्सा क्लॉकवाइज है, साउदर्न हिस्सा एंटी क्लॉकवाइज है। तो नॉर्दर्न हिस्सा जो है एंटी क्लॉक चलता है, आपको अगर पता हो बता दूं मैं आपको यहाँ पर। और साउथ में क्या होता है, साइक्लोन क्लॉकवाइज चलता है। साइक्लोन की एकमात्र बड़ी पहचान होती है सेंटर में उसके लो प्रेशर होगा, बाहर हाई प्रेशर होगा। सेंटर में लो प्रेशर होगा, बाहर हाई प्रेशर होगा। ये आप देखने को पा सकते हैं। ये साइक्लोन के लोकल नेम्स भी होते हैं, बहुत सारे लोकल नाम दिए जाते हैं। जैसे साइक्लोन के लोकल नेम अगर पूछा जाए क्या होगा, लोकल नेम में आप जानते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में उसे क्या बोला जाता है, विली विली। क्या बोलते हैं, विली विली बोलते हैं। यहाँ पे लोकल नाम इसका किया गया, नामकरण किया गया। टाइफून कहाँ बोलते हैं, चाइना सी में। तो बहुत सारे नाम इसके होते हैं लोकल नेम। चाइना में बोलते हैं, चाइना सी में, और ये कहाँ बोलते हैं, ऑस्ट्रेलिया में बोलते हैं। तो वैसे ही आपसे पूछा जाएगा बताओ टाइफून, टॉर्नेडो ये कहाँ बोलते हैं, अलग अलग है। तो ये देखिए साइक्लोन जो ये ऑस्ट्रेलिया का मैप देख रहे हैं आप ऐसे, ये इस जगह पे साइक्लोन है, मतलब ये कौन सा हिस्सा है, ये क्वींसलैंड का हिस्सा है। कहाँ पे, क्वींसलैंड। और यहाँ पे जो देश है, ये वाला देश, ये पपुआ न्यूगिनी है, पीएनजी, जिसमें कल आपने देखा था जिनको कहा गया वोट अगेंस्ट में किया था इन्होंने। तो विली विली बोलते हैं। तो ये इस जगह पे साइक्लोन आपको देखने को मिल जाएगा। ये आप कहते हैं साइक्लोन जैस्पर जो है वो कैसा साइक्लोन है, ये टाइप ऑफ ट्रॉपिकल साइक्लोन जो कि न्यूज में नहीं दिया होता, जो 30 डिग्री के बिलो होता है, मतलब कि 30 डिग्री को अंदर में, क्योंकि आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया वैसा ही देश है जैसा कि आपका India. Australia north south hemisphere में है, इंडिया नॉर्थ हेमिस्फेयर में। वहां से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर इंडिया से गुजरती है, जो बीचों बीच से यहाँ पे ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न गुजरती है, ये ट्रॉपिकल साइक्लोन होगा। और जैस्पर आपका ओरिजिनेट होता है in area low pressure located होता है, साउथ पैसिफिक ओशन में देखा गया है। और दिस साइक्लोन क्या है, अफेक्टेड सोलोमन आइलैंड और क्वींसलैंड, दो जगह पे देखने मिलेगा, एक क्वींसलैंड होगा और एक सोलोमन आइलैंड पे होगा। अब आपसे क्वेश्चन आ सकता है सोलोमन आइलैंड किस देश के पास में है, किस देश के अंदर आता है, तो आपका हो गया सिंपल कहां पर, ऑस्ट्रेलिया में। इसके अलावा बहुत सारे साइक्लोन अभी आपने देखे होंगे रिसेंटली जो इंडियन ओशन में भी देखने को मिले इंडिया के हिसाब से। तो वर्ल्ड का करंट अफेयर ऐसे आएगा, इंडिया का करंट अफेयर ऐसे आएगा। पूछेंगे बताओ ये जैस्पर कहाँ पे है, आपका ऑस्ट्रेलिया में है। मिचोंग जो आया था, मिचोंग कहाँ आया था, बे ऑफ बंगाल में आया था। नाम किसने किया था उसका, नामकरण किसने किया था, तो म्यांमार में कहा गया नामकरण किया गया इसका, मिचोंग जो आया था इंडिया में। नामकरण किसने किया, नाम किसने दिया इसका, तो नाम दिया किसने, म्यांमार ने नाम दिया था। अब को सिक्स वेव इस बार आ चुकी है जिसमें कहा गया है, और जिसमें इंडियन ओशन में चार आए हैं साइक्लोन, और बाकी जो कहाँ है four cyclone in form of Bay of Bengal. तो इंडियन ओशन में आए हैं छह साइक्लोन, जिसमें आपके चार कहाँ पे हैं, बे ऑफ बंगाल में, दो कहाँ पे हैं, अरब सागर में। जैसे देखो यहाँ पर साइक्लोन तेज आया था जो कि ओरिजिनेट हुआ था अरब सागर में, और इसका नाम किसने दिया था, नाम किया था इंडिया ने, तेज का नाम इंडिया ने रखा था।
हमोन जो आया था, हमोन आया था जो कि इसका नामकरण किसने किया था? ईरान ने किया था। साइक्लोन मिदली आया था, मिदली का जो नामकरण किया था मालदीव ने किया था। और विपरजॉय जो आया था उसका नामकरण बांग्लादेश ने किया था। तो कौन सा साइक्लोन किसके नाम से जाना जाता है? और सब इंडियन ओशन के साइक्लोन है ये। अब पूछो सर ये साइक्लोन सबके सब कहाँ आए थे? ये सबके सब साइक्लोन इंडियन ओशन के साइक्लोन है, राइट। लो प्रेशर जहां होगा, देखो हवा की बात करते हैं, जो एयर की बात करेंगे तो ऑलवेज जो आपका एयर होती है जो हमेशा हाई प्रेशर से किधर जाती है, विंड लो प्रेशर की तरफ। जब सेंटर में लो प्रेशर होगा तो हवा किधर आएगी? लो प्रेशर की तरफ आएगी, तो बीच में आती है, मतलब कि अंदर की तरफ हवा इसमें चलती है, सेंटर की तरफ हवा चलेगी। और इसका जो मूवमेंट होता है, घूमने का जो तरीका होता है, उससे हम ये डिफ्रेंशिएट करते हैं कि नॉर्थ हेमिस्फीयर में, साउथ हेमिस्फीयर में। साइक्लोन से ये पता चलता है, साइक्लोन कैसे डिसाइड होगा? साइक्लोन इसलिए डिसाइड होगा कि जिसका सेंटर लो प्रेशर होगा, बाहर हाई प्रेशर होगा, वो साइक्लोन है। और उसका जो चलने का जो डायरेक्शन है उसकी वजह से पता चलेगा वो नॉर्थ हेमिस्फीयर में है या साउथ में है, ठीक है। अब बात करते हैं गोपाल भार्गव को किस राज्य की विधानसभा का प्रोटेम स्पीकर बनाया गया है। देखो प्रोटेम स्पीकर जो वर्ड लिया गया है ना, ये ये वर्ड हमने फ्रांस से लिया है। ये जो फ्रांस का ये कंसेप्ट है प्रोटेम स्पीकर, जिसको हम लोग बोलते हैं टेम्परेरी स्पीकर। क्या बोलते हैं? टेम्परेरी स्पीकर बोलते हैं इसको, ध्यान रखेंगे। टेम्परेरी स्पीकर होता है जो आपका टाइम, पर्टिकुलर टाइम पीरियड के लिए होगा। इसका मेन फंक्शन क्या होता है, जब भी आप देखेंगे लोकसभा में भी होता है और विधानसभा में भी होते हैं। और ये कब होता है? जब न्यू इलेक्टेड होता है, न्यूली इलेक्टेड विधानसभा और लोकसभा आपकी पावर में दिखाई देती है। उसमें होता क्या है, न्यूली इलेक्टेड लोकसभा और विधानसभा जब इसके मेंबर चुन के आते हैं तो उन मेंबर को हाउस की ओथ दिलानी होती है, मतलब किसी हाउस के आप ओथ दिलाते हैं। तारपीडो आपकी एक मिसाइल है जिसको हम दागते प्रक्षेपित प्रक्षेपात्र है। तारपीडो एक तरीके का प्रक्षेपात्र है, मतलब जो आपका यूज करते हैं हम लोग बैलिस्टिक मिसाइल में, मिसाइल्स में आता है वो। तो लोकसभा राज्यसभा में, विधानसभा में होता है ऐसा, मान लो नई नई लोकसभा चुन के गई, नई नई विधानसभा चुन के आई, तो सभी लोग नए नए मेंबर हैं। आपको पता है कि जो लोकसभा का या विधानसभा का जो स्पीकर होता है वो उसी हाउस का मेंबर होता है, लेकिन उस हाउस का मेंबर होने के लिए पहले ओथ लेनी पड़ेगी। तो उसमें स्टेट के जो गवर्नर होते हैं, जो इनमें से सबसे सीनियर मिनिस्टर आपका मेंबर ऑफ स्टेट असेंबली होगा, उसी को क्या कर देंगे, उसी को बना देंगे आपके प्रोटेम स्पीकर। और इस प्रोटेम स्पीकर का काम क्या होता है, जितने भी नए नए मेंबर चुने गए हैं सबको ओथ दिलाना। तो प्रोटेम स्पीकर को ओथ कौन दिलाता है? गवर्नर ऑफ द स्टेट, और केंद्र में है तो प्रेसिडेंट, और यहाँ पे गवर्नर ऑफ स्टेट। और उसका काम क्या होता है, सभी इलेक्ट हुए नए मेंबर का आपको ओथ कर, ओथ दिलाना। जब जैसे वो मेंबर सारे ओथ पा जाएंगे, उस सभी मेंबर जो वहां के हाउस के मेंबर हो जाएंगे, फिर आपका ओथ लेने के बाद फिर वो अपना लोकसभा स्पीकर चुनेंगे। और आपको पता है कि एमपी में लोकसभा स्पीकर कौन बनाया गया है? नरेंद्र सिंह तोमर। और विधानसभा स्पीकर कौन बनाया गया? नरेंद्र सिंह तोमर बनाए गए हैं। लेकिन कुछ समय के लिए एमपी में उन हाउस के मेंबर्स को ओथ दिलाने के लिए कौन चुना जाएगा? पहले उस हाउस के सभी मेंबर को वैलिडेट करा जाएगा ओथ दिलाकर। और ये ओथ दिलाने का काम होगा किसका? ये काम होगा गोपाल भार्गव जी का, ये काम होगा। गोपाल भार्गव जी सात बार एमएलए बन चुके हैं, सबसे सीनियर मोस्ट हैं ये। अब सीनियरिटी कैसे देखते हैं? सीनियरिटी देखते हैं कि सबसे ज्यादा बार कौन इसमें से एमपी एमएलए रह चुका है। केंद्र में एमपी देखा जाता है और राज्य में एमएलए देखा जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कहाँ से है? एमपी से है ये। और प्रोटेम स्पीकर जो होता है इसका कोई इलेक्शन मेथड कोई अप्रूव नहीं है कॉन्स्टिट्यूशन में। कॉन्स्टिट्यूशन में कोई इसकी जानकारी नहीं कि ऐसे ही चुना जाएगा। तो कॉन्स्टिट्यूशन का यहाँ पे ब्यौरा नहीं दिया गया, कॉन्स्टिट्यूशन में इसके पद की घोषणा नहीं हुई है, किस तरह चुना जाने की घोषणा नहीं है। आर्टिकल आपका पूछा था कहाँ होता है? 181 में इसका बात प्रोविजन किया गया है, लेकिन इसके इलेक्शन का कोई प्रोविजन नहीं किया गया है। तो गवर्नर जो यहाँ पे है मंगू भाई पटेल ने इनको ओथ दिलाई और ओथ दिलाने के बाद कहा कि आप सभी को ओथ दिला दें, जैसे सभी आखिरी मेंबर ओथ ले लेगा इसका ऑफिस क्या हो जाएगा? प्रोटेम स्पीकर का खत्म हो जाएगा। नाइन टाइम्स के, सॉरी नाइन टाइम्स के एमएलए हैं ये राहली से, तो ये आप ध्यान रखेंगे। और कौन है ये? गोपाल भार्गव। इसी से देखा जाता सीनियर मोस्ट, इसी से देखा जाता बीजेपी के लीडर हैं ये। और ये एमपी से है, administer the newly elected MLAs. इसका काम क्या होता है? ओथ किया जाता है, जैसे सबकी ओथ खत्म हो जाएगी इसका पद खत्म। आर्टिकल कौन सा? 181 है। अब क्वेश्चन पूछा जाएगा स्टेचू ऑफ वननेस पूछा जाएगा कहाँ पे लॉन्च हुआ है ये स्टेचू ऑफ वननेस? अगर बात की जाए तो एमपी से है। और एमपी में सबसे बड़ा इंडिया का लार्जेस्ट टाइगर रिजर्व बनने वाला कहाँ पे? दामोह में। और कहा गया नरेंद्र सिंह तोमर क्या होंगे? स्पीकर ऑफ एमपी विधानसभा। क्लियर हो गया? सबसे ज्यादा एमएलए आपके यूपी में होते बेटा, यूपी में सबसे ज्यादा एमएलए की संख्या है क्योंकि पॉपुलेशन यूपी की सबसे ज्यादा है। अब बात करते हैं where is the Shri Krishna Janmabhoomi Shahi Idgah complex located, the survey of which has been ordered by Allahabad high court. अब क्वेश्चन पूछा गया श्री कृष्ण जन्मभूमि शाही ईदगाह कॉम्प्लेक्स कहां पर है? देखो वाराणसी में भी ज्ञानवापी मंदिर, आपने ज्ञानवापी की जो मस्जिद थी वो देखा, यहां ज्ञानवापी थी। यहां पे लखनऊ में तो आपने कोई मस्जिद का कोई मामला है ही नहीं है। अयोध्या में आपने देखा राम जन्मभूमि जो थी, बाबरी मस्जिद जो बोलते हैं, यहां मामला था बाबरी मस्जिद वाला।
मथुरा में है आपकी, यहाँ पे जो श्री कृष्ण जी का मंदिर मथुरा में है और मथुरा के श्री कृष्ण जन्मभूमि जो है मथुरा में है। तो यहाँ का मसला था जो कि पहले एक बार यहाँ पे आपस में दोनों पक्षों ने क्या कर रखा था, 1968 में सुलह कर रखी थी कोर्ट के सामने, कोर्ट को साक्षी मान के यहाँ पे सुलह हो चुका था, लेकिन फिर से मामला आया है और यहाँ पे सर्वे की बात की जा रही है। इससे पहले सर्वे ज्ञानवापी वाराणसी में चल रहा था, तो सर्वे चलेगा कहाँ पे, मथुरा में। तो मथुरा की बात की गई 12 अक्टूबर 1968 में यहाँ पे क्या हो चुका था, इसमें आपका शाही ईदगाह केस जो कि एक तरीके से एग्रीमेंट हो चुका था कि दोनों पक्ष अपने अपने हिसाब की जमीन को रखेंगे। तो ये दोबारा से मामला फिर से खोला गया है एक रिट के थ्रू कि हाँ इसमें हम सर्वे करना चाहते हैं, और सुप्रीम कोर्ट ने भी इस सर्वे को रोकने से मना कर दिया है। कल की न्यूज़ में आपने देखा होगा सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम जो हाई कोर्ट ऑफ इलाहाबाद का फैसला है उसको हम रोक नहीं रहे हैं, वो जैसा कहा है उसको सर्वे होने दीजिए। अब बात की जाती है यूपी में और क्या क्या फेमस रहा, तो यूपी में फेमस रहा सीएम फेलोशिप प्रोग्राम जो कि अभी रिसेंटली सीएम ने चलाया है। इसमें आपको ग्रेजुएशन में फर्स्ट डिवीजन आपका होना जरूरी है। तो जो लोग ग्रेजुएट हैं और यूपी से हैं तो फर्स्ट डिवीजन अगर पास है अपने ग्रेजुएशन में तो ये इस फॉर्म को भर सकते हैं। दूसरा, ए के शर्मा जी ने एक ऐप लॉन्च किया था, एनर्जी मिनिस्टर हैं जो कि लॉन्च किया था, कंज्यूमर ऐप लॉन्च किया था जो कि जानते हैं इलेक्ट्रिसिटी कंज्यूमर के लिए था। दूसरा, UP has launch hot cooked food scheme launch की थी यहाँ पर, जो कि चिल्ड्रंस के लिए है, आंगनवाड़ी सेंटर्स की बात हो रही है, प्राइमरी और मिडिल सेकेंडरी स्कूल के लिए नहीं है। बुंदेलखंड में एक एक्सप्रेस वे बनेगा जो कि सोलर एनर्जी से पूरी तरीके से चलने वाला एक्सप्रेस वे होगा, पहला आपका एक्सप्रेस वे होगा यूपी का। और ब्रज राज उत्सव आप जानते हैं यहाँ पे हुआ था, यूपी में हुआ था, जब आप देखें प्रधानमंत्री यहाँ पे विजिट किए थे। और UPI launch every right for every child, UP government ने लॉन्च किया scheme every right to every child, कहाँ पे लॉन्च हुआ है, यूपी में लॉन्च हुआ है। तो ये स्कीम्स यूपी गवर्नमेंट की है। आई होप इतना क्लियर है सभी को, इतनी न्यूज क्लियर है आपको, ये रिमाइंड हो गई, पहले न्यूज में डिस्कस कर चुका हूं, लेकिन यूपी की बात आई तो मैंने सारा यूपी का करंट अफेयर एक साथ कर लिया जिसको हमने माई नोट्स में शामिल किया है। क्लियर है ये? इतने में किसी को डाउट जल्दी से कमेंट करें, इतने में किसी को डाउट है जल्दी से बताएंगे, कोई डाउट है इतने? बिल्कुल आप सन्नाटे में चले जाते हैं क्या? आपको नोट नहीं करना बेटा, ये नोट्स में मिल जाएगा, बस एक बार रिमाइंड करना क्या आपको इतनी सारी चीजें याद थी। और आपको बता दें इस फैसले पे कोई भी लंबा फैसला नहीं, जैसे राम जन्मभूमि का फैसला बहुत दिनों से कोर्ट में था, इस फैसले में ऑलरेडी कोर्ट में इसका सुलह हो चुका था 68 में, लेकिन फिर से रीओपन किया गया है पूरी तरीके से कि हमारी है। ये बात करने के लिए इस पक्ष ने एक अपने पक्ष ने दायर की है याचिका। अब बात करेंगे जनवरी 2024 में किस देश में होने वाला क्वाड शिखर सम्मेलन स्थगित कर दिया गया। क्वाड मतलब जो चार देश होते हैं, these are the Quad members. तो क्वाड मेंबर्स क्या होता है, इंडो पैसिफिक रीजन में पूरी तरीके से क्या बना के रखना है, शांति बना के रखना। क्वाड्रिलेटरल जो बैटिंग होती है, चतुर्भुज कहते हैं, स्वर्णिम चतुर्भुज योजना से हमारे चलती है ना, वैसे चार देशों का समूह क्वाड। और इसमें ये बैठक इस बार कहाँ होने वाली, पहले ऑस्ट्रेलिया में होने वाली पिछली बैठक जो जापान में हुई, ये बैठक होने वाली थी इंडिया में, जो कि ड्यू टू लोकसभा इलेक्शन क्या हो गई है, कैंसिल हो गई है और ये पोस्टपोन हो गई, कैंसिल मतलब पोस्टपोन हो गई है। इस वजह से भारत में डोनाल्ड ट्रंप नहीं आएंगे, और ये सॉरी डोनाल्ड ट्रंप नहीं, <clears throat> जो बाइडेन नहीं आएंगे। तो जो बाइडेन नहीं आएंगे, जो बाइडेन मतलब अमेरिकी के राष्ट्रपति नहीं आएंगे, और ये जो चीफ गेस्ट बनने वाले थे हमारे रिपब्लिक डे परेड में 26 ऑफ जैन को, वो भी अब कैंसिल हो गया या पोस्टपोन हो गया। 26 जनवरी को ये हमारे रिपब्लिक डे परेड के चीफ गेस्ट चीफ गेस्ट नहीं होंगे। तो ये शेड्यूलिंग का कहा गया कॉन्फ्लिक्ट और strain relation with the US पूछा गया है, लेकिन जो हवाला दिया गवर्नमेंट ने कि ड्यू टू लोकसभा इलेक्शन यहाँ पे हुआ है और Japan were the participate in the summit. तो ये चार देश पार्टिसिपेट करते हैं। क्वाड क्या होता है, quadrilateral security dialogue in a forum होता है, और इसमें यूएस, ऑस्ट्रेलिया, जापान और कौन होता है, इंडिया होगा। और कहा गया पर्पस क्या है, to work for a free, open and prosperous and inclusive Indo Pacific region में शांति बनाए रखना। फॉर द फर्स्ट मीटिंग इसकी कब हुई थी, 2007 में हुई थी। और ये कहा गया है कि 2023 की जो मीटिंग इससे पहले जो हुई थी वो कहाँ पे हुई थी, जापान में हुई थी। होना कहाँ पे था, ऑस्ट्रेलिया होना था, और ऑस्ट्रेलिया में जो बाइडन जाने नहीं वाले थे, इसलिए इसको शेड्यूल करके कहाँ किया गया था, जापान में, ठीक है ना। और ये चार जो आपके मैरीटाइम डेमोक्रेसीज हैं उनके साथ मिलकर ये बैठक होती है, तो ये आप ध्यान रखेंगे, इतना आपके लिए है। अभी इसका कोई कंफर्मेशन नहीं दिया गया कहाँ होगा, लेकिन हाँ अभी ये पोस्टपोन हुआ है, इसलिए कैंसिल तो नहीं कह सकते। अगर ये कैंसिल हो जाती तब तो नेक्स्ट लोकेशन डिसाइड होती। गवर्नमेंट का हवाला जो दिया गया, गवर्नमेंट ने जो अपना एक्सक्यूज दिया है कि हमारी अभी इलेक्शन होने वाले, लोकसभा के इलेक्शन होने वाले हैं और हम लोग इसका अभी शेड्यूलिंग नहीं कर सकते, हमारी क्या है, हम इस कार्यक्रम को ज़्यादा कैरी ऑन नहीं कर पाएंगे, राइट। अब बात करते हैं कोप 29। कल भी मैंने डिस्कस किया था, किसी बच्चे ने पूछा था सर कोप 29 कहाँ पे होगा, तो कोप 29 की जो लोकेशन है, अमेरिका ने इसमें अपनी जो पार्टनरशिप या अपने आप को मेजबानी करने से मना कर दिया, तो अमेरिका के मना करने के बाद कहाँ पे हुआ ये, अमेरिका में एक मना होना था, लेकिन ये कहाँ होगा, ये होगा अजरबैजान की कैपिटल बाकू में। कहाँ पे होगा, बाकू में होगा अजरबैजान की कैपिटल। जैसे इस बार अभी कोप 28 कहाँ पे हुआ, कोप 28 कहाँ पे हुआ, तो कोप 28 यूएई में हुआ है। तो वैसे कोप 29 आपका बाकू में होगा, अजरबैजान की कैपिटल है, तो ये बाकू में होगा। और कहा गया है United Nations climate change of conference party जो होता है, आप कोप में जानते हैं कितने बैठक, कोप कितने देश है, nine one ninety two. Conference of parties की बात करते हैं कितने, 192 देश हैं यहाँ पर। और पहली बैठक कहाँ पे हुई थी, बर्लिन में हुई थी। आपको पता है ना कोप की पहली बैठक कहाँ हुई, बर्लिन में। ये आपको पता है ना कोप की फर्स्ट मीटिंग कहाँ हुई थी, बर्लिन में।
ओके ठीक है, आप ही ने पूछा था, कोई बात नहीं। With the reference of Financial Action Task Force, आप जानते हैं इसमें कई लिस्ट होती है, ग्रे लिस्ट होती है, ब्लैक लिस्ट होता है, जिसमें पाकिस्तान बहुत दिनों से आपका यहाँ पे मेंबर, इसमें बहुत ज़्यादा एक बहुत डाउनग्रेडेड लिस्ट में रखा गया था, जिसकी वजह से पाकिस्तान को दुनिया के देश लोन देने से मना कर रहे थे। रीजन क्या होता है एफएटीएफ का? एफएटीएफ एक ऐसी संस्था है जो ये देखती है कि मनी लॉन्ड्रिंग किसी देश में आतंकवाद बढ़ावा देने के लिए या मनी लॉन्ड्रिंग जैसे केस तो नहीं हो रहे हैं, और अगर वो ऐसा पाती है तो उस देश की कैटेगरी को डाउन कर देती है, जिससे वो दुनिया भर के देशों में, जैसे आपके यहाँ पे आरबीआई सिबिल डाउन कर देती है, किसी व्यक्ति का सिबिल स्कोर कम कर दिया जाए तो उसको बैंक लोन नहीं देते हैं। वैसे ही इसमें आपका एक तरीके से कहते हैं दुनिया के देशों के लिए एक रैंक होती है FATF, Financial Action Task Force होता है, जो कि जहां पे बेहतरीन लिस्ट में रहने से आपको दुनिया में लोन मिलना आसान रहता है दुनिया की संस्थाओं से, लेकिन अगर आपकी यहाँ पे लिस्टिंग खराब है तो आपको लोन वगैरह मिलने में मुश्किल होगी। तो ये स्टेब्लिश किसके द्वारा किया गया? तो जी सेवन के द्वारा किया गया। तो examine and develop the measure of combat money laundering. तो ये भी बात है कि मनी लॉन्ड्रिंग को आप इसमें क्या होता है, इसको रोकथाम लगाने के लिए किया गया है। FATF has a more than 80 members including India. कहते हैं यहाँ पे एक अस्सी देश हैं, भारत को मिला के यहाँ पे अस्सी देश हैं। तो इसमें अस्सी देश है या नहीं है तो बताना है होगा आपको। कोप थर्टी ब्राजील में है, ट्वेंटी नाइन अजरबैजान में। वेरी गुड, बहुत अच्छी बात है। कोप मतलब होता है कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज की ट्वेंटी नाइन्थ बैठक को बोलते हैं कोप। कॉन्फ्रेंस ऑफ पार्टीज क्या होता है? एक सौ बानवे देश जो विश्व में क्लाइमेट चेंज को लेकर क्या है, कंसर्न है। यूएन ट्रिपल एफ सी जो आपका है, एफ सी सी जो होता है, उसके द्वारा इसमें बैठक कराई जाती है, वो आपका होता है यहाँ पर, ठीक है। और अगर आप नए हैं तो शायद नहीं बता पा रहे होंगे, अदरवाइज बता ले जाते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखेंगे कौन सा सही होगा। देखो एफएटीएफ कौन बनाता है, नाइनटीन एटी नाइन में बना है एफएटीएफ, और जी सेवन की मदद से बना। और किसको रोकने के लिए? मनी लॉन्ड्रिंग को रोकने के लिए। सेवन कंट्री में यूरोपियन कमीशन और आठ अलग देश हैं यहाँ पर। इसमें कितने दो जी सेवन में कौन कौन आता है? जी सेवन में आपके आते हैं European commission and eight other countries आते हैं इसमें, तो ओरिजिनली इंक्लूडेड होता है इसमें। अब क्वेश्चन पूछा कि there are thirty nine members of the FATF, कितने दो देश हैं इसमें? Thirty nine members of the FATF, thirty seven jurisdiction and two regional आपके ओरिजिनल होते हैं कौन से, जिसमें पूछा जाएगा गल्फ का ऑपरेशन होता है एंड द यूरोपियन कमीशन। तो ये वाला जो स्टेटमेंट है आपका एफएटीएफ में, ये वाला गलत हो जाएगा। ओनली वन स्टेटमेंट यहाँ पे क्या होगा सही, अस्सी मेंबर्स एफएटीएफ में नहीं है, ठीक है ना। यहाँ पे कितने मेंबर हैं? There are currently thirty nine members of the FATF. तो उनतालीस देश केवल इसके मेंबर हैं बस, जिसमें थर्टी सेवन ये है और दो रीजनल ऑर्गेनाइजेशन है। पहला कौन होगा? गल्फ कॉपरेशन, और दूसरा कौन सा होगा? यूरोपियन कमीशन। तो यहाँ पे थर्टी नाइन मेंबर्स हो जाएंगे। क्लियर है यहाँ पर? आदित्य पांडे जय हिंद, सभी को जय हिंद। तो जो लोग हैं यहाँ पे क्लियर है इतना सारा चीज आपको, इतने में कोई डाउट?
इतने में किसी को डाउट है बताओ जल्दी से, अगर डाउट हो तो कंफर्म कर दो कि हाँ सर डाउट है, थोड़ा सा नहीं कर पा रहे, बताइए। तो इतने में किसी को डाउट है कोई? अब क्वेश्चन पूछा गया with the reference of plankton aerosol cloud ocean ecosystem, जो उसका पूरा मिला के इसको हम लोग क्या बोलते हैं, दिस इज कॉल्ड पेस। ये है पूरा पेस, इसका पेस का फुल फॉर्म पेस मिशन है ना, ये पेस, प्लैंकटन एरोसोल क्लाउड और ओशन इकोसिस्टम, इसके बारे में पूछा गया कि इस पूरे मिशन के बारे में आप बता पाएंगे कि नहीं बता पाएंगे। किसी कंट्री का डोमिनेंस बेटा नहीं है, वहां पे जो डेवलप्ड कंट्री है और कुछ आपकी वहां पे डेवलपिंग कंट्री है। डेवलप्ड कंट्री ये मानना चाहती है कि हम कार्बन क्रेडिट को कम कर चुके हैं, डेवलप्ड कंट्री में ज्यादा इंडस्ट्रियलाइजेशन होता है, डेवलपिंग को इंडस्ट्रियलाइजेशन बढ़ाना होता है, तो जब इंडस्ट्रियलाइजेशन जब आप बढ़ाएंगे तो आप एनर्जी का यूज भी ज्यादा करेंगे, तो आपके यहाँ कार्बन क्रेडिट ज्यादा होगा। और जो डेवलप्ड है उनके यहाँ तो एक पार्टिकुलर लेवल पे पहुंच चुका है उनका प्रोडक्शन, उनके पास टेक्नोलॉजी भी हाई है। जैसे कोई है एक चूल्हे पे खाना बनाता, कोई गैस पे बनाता, तो जो बड़े लोग होते हैं गैस पे बनाते हैं तो उनके यहाँ कम धुआं होता है। तो वही है कि जब डेवलपिंग कंट्री कहता है हम कार्बन क्रेडिट में हमको रिलैक्सेशन दिया जाए जिससे कि हम हम आपका आगे चल के डेवलप हो पाए, तो डेवलप कंट्री कहते हैं नहीं हम आपको ऐसा कार्बन क्रेडिट में रिलैक्सेशन नहीं देंगे। ये समझौते होते हैं। तो यही देश, दो देशों में टकराव होता है, दो देशों के ग्रुपों में, जो डेवलप हो रहे हैं, जो डेवलप्ड ऑलरेडी है, और एक कुछ होते हैं जो बिल्कुल अंडर डेवलप होते हैं जिनका कोई डेवलपमेंट हुआ नहीं। और इसमें बात यहाँ होती है कार्बन क्रेडिट को नहीं बढ़ावा देना है। तो डेवलपिंग कंट्री कहता है अगर हम कार्बन क्रेडिट को बढ़ावा नहीं देंगे तो हम अपनी स्थिति में सुधार कैसे करेंगे। तो आपको या तो आप हमें टेक्नोलॉजी शेयर करिए अपनी तरफ से, या फिर हमें रिलैक्सेशन दीजिए कार्बन क्रेडिट में कि दुनिया में जो कार्बन क्रेडिट है उसमें बाकी देशों जो डेवलप्ड हैं उनसे थोड़ा ज़्यादा developing country carbon credit emission कर सकते हैं, जिससे आपको कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। ये चीज़ें होती हैं इसमें, ठीक है ना, क्लियर हो गया। चलो, तो यहां पूछा गया it has been launch by Japan aero space exploration agency. JAXA ने नहीं किया बेटा, इसको किया नासा ने। <clears throat> नासा का मिशन है ये आपका स्पेस, जो स्पेस मिशन है नासा का है। It mission was advance polara polarimeter of the complementary spectral angular sampling of parametric occurrence and the spatial average. ये गलत है, ये किसके ऊपर है, केवल प्लैंकटन्स के ऊपर है और ये आपका टेम्परेचर के ऊपर है। तो इसमें दोनों स्टेटमेंट गलत हो जाएंगे, तो दोनों गलत हो जाएंगे। कौन सा सही है? तो दोनों गलत है यहाँ पर। जो कैसे, जो plankton aerosol cloud understanding of earth atmosphere के लिए है ये, एंड ओशंस के लिए है।
ये अर्थ, एटमॉस्फेयर एंड ओशन के लिए poised to revolutionise our understanding of earth, atmosphere and ocean के लिए। दूसरा, लॉन्च कब किया गया है? स्लेटेड लॉन्च इन 2024 में लॉन्च होगा ये। आ, कहा गया है deploy advance polarimeter of the study the introduce dance between light, aerosols and clouds, offering unprecedented insight of the impact of the climate of and air quality. ये क्लाइमेट और एयर क्वालिटी के इंडेक्स को भी जानेगा आपके, और उसमें जो आपके एरोसोल होते हैं, कण होते हैं धूल के, उनका क्या एडवांसमेंट होगा। तो पहली बात, ये नासा का मिशन है, और दूसरा कि इसमें किस चीज पे बात होगी, एटमॉस्फेयर और ओशन पे बात होगी, ठीक है। अब बात की जाती है suspension of members of parliament के ऊपर बात करेंगे। बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, इस पे बताना होगा क्या होता है। जी सेवन ग्रुप ऑफ कंट्रीज होते हैं, जी सेवन जो होते हैं ग्रुप ऑफ कंट्रीज हैं जो डेवलप्ड इकोनॉमी है दुनिया की, उनके समूह को जी सेवन बोलते हैं, ठीक है। जी सेवन देश जो होते हैं एक ग्रुप ऑफ कंट्री होता है, जैसे आपका जी ट्वेंटी बैठक हुई, जी सेवन बैठक हुई, जी सेवन एट, जी एट बोल देते हैं। तो ग्रुप ऑफ सेवन कंट्रीज जो डेवलप्ड कंट्री दुनिया के हैं उनके समूह को जी सेवन बोलते हैं। अभी डाउट है किसी को रोहित? तो वो डाउट आप कर सकते हैं, मैं आपके हर एक डाउट का जवाब अगर मुझे कंफर्म करके मैं दे देता हूं आपको, आपको आसानी से उसका जवाब पता चल जाएगा, ठीक है। आई होप क्लियर है इतना सभी को। किसी को कोई डाउट? अभी शायद मुझे डाउट नहीं, जी फोर भी है ना सर, तो अलग अलग देश होते हैं, हर एक ग्रुप होते हैं। जैसे पांच देशों का समूह आपके यूएन उसमें है, यूएन सिक्योरिटी काउंसिल में पांच देशों का समूह है, उस पर भी चर्चा की। दस देश वो हैं जो रोटेटिंग मेंबर होते हैं यूएन में, वो भी आप जानते हैं। तो ग्रुप बनाना, जी आगे जोड़ो सेवन, अलग जोड़ दो सेवन है, फोर जोड़ दो। जी ट्वेंटी क्या है, जो दुनिया के पांच बड़ी जीडीपी, मैक्सिमम जीडीपी जो कंट्रोल करने वाले देश हैं वो जी ट्वेंटी आते हैं। With the reference of suspension of members, अभी आपने देखा कि जो आपका एक दिन आपकी जो सिक्योरिटी ब्रीच हुआ था पार्लियामेंट में, उसके बाद से जब दूसरे दिन बैठक हुई तो वहां पे कई सारे लोगों ने हंगामा किया वहां पर, मतलब कि हाउस को चलने में थोड़ा दिक्कत पैदा की, लोकसभा में भी और राज्यसभा में भी, दोनों तरफ ऐसा देखने को मिला। तो दोनों हाउसेस के मेंबर्स को कुछ दिन के लिए सस्पेंड किया गया, कुछ को उस दिन के लिए सस्पेंड किया गया, कुछ को पूरे सेशन के लिए सस्पेंड किया गया। तो ये जानना होगा कि जो सस्पेंशन होगा वो पूरे कितने दिनों के लिए कर सकते हैं किसी मेंबर का, उस दिन के लिए कर सकते हैं या पूरे उस बचे हुए सेशन के लिए कर सकते हैं, या पर्टिकुलर नंबर ऑफ सेशन कोई होता है उसके लिए कर सकते हैं। लोकसभा में रूल क्या है, राज्यसभा में क्या रूल है इसको लेकर, ये पूरा हम समझेंगे। और कौन इसके लिए अथॉरिटी है, ये सब करने की अथॉरिटी किसके पास होगी, ये पूरी बात हम आपसे जानेंगे। और क्या उसको हम कोर्ट में इस सस्पेंशन को चैलेंज कर सकते हैं, नहीं कर सकते हैं, ये भी हम जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है। चलो बात क्लियर हो गई।
जी ट्वेंटी में आता तो है इंडिया बेटा, जी ट्वेंटी में आता है इंडिया। देखो यहां पूछा गया the speaker of the Lok Sabha, chairman of the Rajya Sabha has the authority to suspend the members. बिल्कुल सही बात, दोनों हाउसेज के प्रिजाइडिंग ऑफिसर यही होते हैं जो हाउस की सेशन को होल्ड करते हैं, उसको प्रोसेस करते हैं। There is a provision of the constitution which state that the suspended MP can challenge the suspension in the court. बिल्कुल नहीं कर सकते, कोर्ट में किसी भी तरह के सस्पेंशन को चैलेंज करने का कोई भी अथॉरिटी नहीं दी गई है। अगर आप हाउस में सस्पेंस किए, आपने सस्पेंड किए गए किसी काम की वजह से अपने, तो आप उसको कोर्ट में चैलेंज नहीं कर सकते। कोर्ट में ये आर्टिकल दिया गया सुप्रीम कोर्ट में, ठीक है। और eligible to get the notice, discussion और सबमिशन। देखिए जब जब आप सस्पेंड हो जाएंगे तो किसी तरह के आप वो ना तो क्वेश्चन पूछ सकते हैं, ना ही किसी तरह की कार्रवाई में आप हिस्सा ले सकते हैं। तो दोनों बातें गलत हैं यहाँ पर, दूसरा तीसरा गलत है। पूछा कि कौन सा सही, ओनली वन, how many क्या है, तो only one is correct, only एक बात क्लियर है बस यहाँ पर। तो इतना में आप देखिए जरा, इतना डाउट क्लियर है, क्योंकि अभी मैं इस पर डिटेल एनालिसिस करूंगा, पूरा टॉपिक बताऊंगा कि कहां पे किस रूल के तहत पार्लियामेंट के लोकसभा का कौन सा रूल है इनको सस्पेंड करने का, और क्या कंडीशन होती सस्पेंड करने की, राज्यसभा में क्या रूल है, नया रूल कौन सा जुड़ा है जिसमें क्या बात की गई, सारी बातें क्लियर है इसमें। कोई किसी को डाउट जल्दी बताओ, समझ में आ गया जल्दी थम्स अप करो, जिसको जिसको समझ में आ गया थम्स अप करेंगे तुरंत कि यस सर गॉट इट। अगर समझ में आ गया थम्स अप कर दो जल्दी से कि समझ में आ गया आपको, कोई दिक्कत वाली बात नहीं आपको। चलो अब बात करते हैं, आपने देखा रिसेंटली लोकसभा और राज्यसभा में क्या हुआ है, suspended four members of parliament और Rajya Sabha suspended as they are disrupting the proceeding of the house. तो यहां पे राज्यसभा और लोकसभा के नंबर ऑफ मेंबर्स में आपके कम ज्यादा हो सकते हैं। तो ये दोनों हाउसेस के मेंबर सस्पेंड हुए हैं, ठीक है। Members of Lok Sabha and Rajya Sabha के सस्पेंड किए गए। देखो राज्यसभा के मेंबर्स को सस्पेंड करने का दूसरा रूल है और लोकसभा के मेंबर्स को सस्पेंड करने का रूल नंबर दूसरा है। दोनों के रूल नंबर क्या है, अलग अलग है। Rule number for the Lok Sabha अलग है और rule number for the Rajya Sabha अलग है, ठीक है ना। तो ये आप ध्यान रखेंगे, राज्यसभा का अलग रूल नंबर है और लोकसभा का अलग रूल नंबर है, तो दोनों रूल नंबर पे ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है। चलो अब बात करते हैं the disruption of done by the MPs. तो हु कैन सस्पेंड द, कहा गया कर सकता है, तो दोनों हाउस के प्रिजाइडिंग ऑफिसर, मतलब राज्यसभा के भी लोग कर सकते हैं सस्पेंड और लोकसभा के भी मेंबर सस्पेंड कर सकते हैं, लेकिन परमानेंटली सस्पेंड नहीं कर सकते, ये बात कंफर्म रखिएगा, परमानेंट सस्पेंड नहीं कर सकते। The general principle is that the role of the duty of the presiding officer, जो लोकसभा के स्पीकर होते हैं, जो राज्यसभा के चेयरमैन होते हैं, जहां कौन होता है, vice president, maintain the order of the house the function smoothly. तो कहा गया इसको देकर ध्यान में, अगर कोई बीच में उसमें अड़ंगा लगाता है या बहुत तरीके से ऑब्जेक्टेड कोई स्लोगन कर चिल्लाता है वहां पर, तो उस केस में दोनों हाउसेस के ऑफिसर को ये पावर है कि वो सेम डे के लिए या बचे हुए समय के लिए उसको सस्पेंड हाउस से कर सकते हैं। ये आपके पास पावर दोनों हाउस के प्रिजाइडिंग ऑफिसर्स के पास होगी। तो रूल नंबर ये जो 73 है ये किसके लिए है? ये आपके लोकसभा के लिए है। मेंबर ऑफ लोकसभा जो होते हैं उनके लिए किया गया है ये हाउस का सस्पेंशन। 373 जो आपका लोकसभा के मेंबर होते हैं, the speaker can direct a member to withdraw immediately from the house if he finds members conduct disorderly. अभी आपने थोड़ा सा वीडियो जो आया था लोकसभा उसमें देखा होगा कि राज्यसभा में ये कहते हुए पाए जाते हैं कौन, आपके जगदीप धनखड़ जो कि वाइस प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया है, उन्होंने कहा इमीडिएटली, ओ ब्रायन जो है आपके लीडर है टीएमसी के शायद या सीपीएम के हैं, तो उनको कहा कि तुरंत आप अपने हाउस को यहां से छोड़ दें। तो ये 373 लोकसभा में, राज्यसभा में नहीं है, राज्यसभा का दूसरा रूल है। और 374 में क्या होता है कि तुरंत हाउस छोड़ने के लिए अगर बात की जाए तो ये रूल होगा 373, इमीडिएटली कहा तुरंत आप हाउस को बाहर, हाउस से बाहर निकल जाएं, ये 373 में होता है, ये एक तरीके का रूल है। और 374 में क्या होता है, speaker can name a member who can disregard the authority, मतलब चेयर का उसने अपमान किया हो, जैसे मतलब कोई अध्यक्ष को बात ना मानता हो, अध्यक्ष के बार बार समझाने पे भी आपका स्लोगन करता हो। हुआ ये था कि वो कह रहे थे कि आपके जो सिक्योरिटी ब्रीच हुआ है उसमें गृह मंत्री जी को इस्तीफा देना चाहिए, क्योंकि जब देश की रक्षा क्या करेंगे जहां पे संसद में जो सदस्यों की रक्षा नहीं हो पा रही है। तो इस पर लोकसभा स्पीकर और राज्यसभा स्पीकर ने कहा, चेयरमैन ने कहा कि ये सरकार की कोई गलती नहीं, क्योंकि वहां सरकार के भी लोग बैठे थे, अपोजिशन के लोग ही नहीं थे, ये एक सिक्योरिटी फेल्योर है और इस पे कोई सरकार जिम्मेवार नहीं होगी, इस पे सिक्योरिटी पर्सन जिम्मेवार है और इसके लिए कमेटी बनाई गई है और वो कमेटी जांच कर रही है। और उसके बावजूद भी लोग हंगामा किए जा रहे हैं, हंगामा किए जा रहे हैं और ये दोनों हाउस के चेयरमैन कह रहे हैं ये सरकार की गलती नहीं, बार बार बोले, उसके बावजूद नहीं माने तो इनके साथ ऐसा हरकत करनी पड़ी। और कहा गया प्रेजेंटली क्या होता है, persistently and wilfully obstructing the business of the house, उस केस में क्या होगा, सस्पेंड कर दिया जाएगा हाउस से for the not exceeding the remaining remainder of the session. कहा गया है कि आप मैक्सिमम किसी मेंबर को उस उस सेशन के लिए सस्पेंड कर सकते हैं, ऐसा नहीं कि एक सेशन में आपने सस्पेंड किया पूरे साल के लिए। आप मैक्सिमम या तो उस दिन की कार्रवाई उसके लिए, या तो उस दिन की कार्रवाई के लिए सस्पेंड करेंगे, या फिर आप बचे हुए सेशंस की कार्रवाई के लिए सस्पेंड करके, मतलब मान लो इस बार शीतकाल के लिए पूरा सस्पेंड कर दिया कि वो दोबारा विंटर सेशंस में नहीं आएंगे, इतना ही है। मतलब एक सेशन ही सबसे बड़ी सजा हो सकती है, उससे ज्यादा बड़ी सजा नहीं दे सकते। मतलब आप सस्पेंड अगर कर सकते हो तो एक सेशन ही सबसे बड़ी सजा है, और मिनिमम आप उस दिन भर के लिए कर दें कि आज की पूरी कार्रवाई में आप दिखाई नहीं पड़ेंगे यहाँ पर, कल से फिर आना, या फिर आप कह सकते हैं इस पूरे सत्र में दिखाई नहीं पड़ना, बस ये मैक्सिमम सजा होगी। अब 374 ए क्या है?
370 ये रूल है, ये कोई आर्टिकल नहीं है, इस पे ध्यान देना है, कोई कॉन्स्टिट्यूशन वाला आर्टिकल नहीं है, रूल है आपके संसद की कार्रवाई का। तो संसद की कार्रवाई में लोकसभा का रूल नंबर 374 ए क्या कहता है, तो ये नया जोड़ा गया है ये कानून, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि आज की इस बार न्यूज़ में ये सब चीज़ें रही हैं तो क्वेश्चन पूछा सकता, तो ये मोस्ट इंपॉर्टेंट इसलिए हो जाता कि इस रूल को 2001 में जोड़ा गया। इसमें कहा गया अगर आप कोई वायलेशन करते हैं या ऑटोमेटिकली आप सस्पेंड कर दिए जाते हैं तो उसमें आपको सस्पेंशन कितने दिन के लिए होगा, 5 कंसेक्यूटिव मीटिंग के लिए होगा या फिर बचे हुए उस पूरे सत्र के लिए हो जाएगा, जो भी कम होगा। मतलब अगर मान लो सत्र आपका है 3 दिन का बचा है तो आप पूरे सत्र के लिए सस्पेंड हो जाएंगे, या फिर आपका सत्र 6 दिन के लिए बचा भी 6 बैठक और होनी है तो आप 5 बैठकों के इसके लिए सस्पेंड हो जाएंगे, कंसेक्यूटिव 5 जो अगली बैठकें हैं उसके लिए सस्पेंड हो जाएंगे। मतलब इसमें ये नहीं कहा कि पूरा सत्र नहीं हो सकता, इस रूल के तहत अगर हो गए तो 5 बैठक या फिर पूरा सेशन, जो भी कम हो उनमें से, जैसे 65 ईयर या 6 ईयर, ऐसे होता नहीं है, ये चीजें हैं। कोई बात नहीं बेटा। अब बात करते हैं राज्यसभा, जो रूल नंबर 255 है, इसमें 255 क्या कहता है? रूल नंबर 255 कहता है यहां पर राज्यसभा का, अंडर रूल 25 जनरल रूल है ऑफ द प्रोसीजर, तो कहते हैं राज्यसभा में the presiding officer of the house can invoke suspension of the member of parliament. इसमें राज्यसभा के लोगों को आपके सस्पेंशन की बात की गई है, जैसे 373, 70, 74 ये सब किसके लिए है? लोकसभा के लिए। और 3 जो 255 है ये किसके लिए? राज्यसभा के लिए है। ये सस्पेंशन ऑफ द मेंबर, जैसे कहते हैं इमीडिएटली आप अपने हाउस को क्या करेंगे, छोड़ देंगे। और 256 के provide suspension of the member, chairman suspend the member of the service council not exceeding member of the session, तो कहते हैं उस सेशन से ज्यादा का सस्पेंशन नहीं हो सकता है, ठीक ना। और कहा गया किसी भी चीज इसकी सजा क्या होती है, उस सत्र से ज्यादा की नहीं हो सकती। तो बताओ कि ये बात पूरी समझ में आ गई नहीं आ गई कि ये जो सस्पेंड होते हैं लोग, इनकी मैक्सिमम सजा क्या हो सकती है, क्या इनको कोर्ट में चैलेंज किया जा सकता है? कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल 122 क्या कहता है कि किसी भी इंसान को उस सत्र से ज्यादा से के लिए सजा नहीं दी जा सकती है, और इसके द्वारा जो किया गया आर्टिकल है उसमें कोर्ट में इसको कोर्ट में इसको चैलेंज नहीं कर सकते। ये बात क्लियर हो गई? किसी को डाउट, किसी को दिक्कत, किसी को परेशानी? आधे लोग तो बिल्कुल सन्नाटे में बैठे हुए जैसे सुन रहे हैं राम कहानी सुन रहे हैं। समझ में आ गई ना इतनी बात? समझ में आ गई कि नहीं आ गई? तो देखते कौन कौन से विद्यार्थी यहाँ पे जुड़े हुए हैं। बहुत सारे विद्यार्थी कह रहे छुट्टी जा रहे हैं। बेटा समझ ध्यान से पढ़ो, अभी आपका ग्रेनेड पॉइंट भी होने वाला है। राहुल गांधी ने तो किया था ना, तो वो राहुल गांधी की मेंबरशिप गई थी बेटा, कोर्ट से सस्पेंड कार्रवाई के लिए होते, वो मेंबरशिप गई थी उनको क्योंकि 2 साल की सजा हो गई थी। वो बात अलग, वो कोर्ट से मेंबरशिप डिसमिस हो गई थी। यहां पे सस्पेंशन की बात हो रही, डिसमिसल की नहीं। देखो जॉब में सस्पेंड होना अलग है और डिसमिस होना अलग है।
ठीक है, तो ये बात अलग अलग दोनों दोनों ध्यान रखिएगा। चलिए बात करते हैं which one of the following international bodies release the global status report on world road safety. अभी आपने देखा कुछ दिन बहुत सारे एक्सीडेंट हो जाते हैं रोड सेफ्टी में, ज्यादातर वो लोग होते हैं जो पैदल और साइकिल से चलते हैं। पेडेस्ट्रियन जो होते हैं वो ज्यादातर इसमें आते हैं, पेडेस्ट्रियन और साइकिल से चलने वाले लोगों के ज्यादातर देखे गए हैं जो केसेस में उनकी जान चली जाती है। तो ये रिपोर्ट कौन देता है? तो मैक्सिमम जो कैजुअलिटी यहीं पे होती है, मैक्सिमम कैजुअलिटी यहीं पे होगी। तो ये कौन देगा? वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन देगा। कौन देगा? World health organisation. तो मैक्सिमम कैजुअलिटी कहाँ होने वाली है? डब्ल्यू एच ओ से होने वाली है, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन से मैक्सिमम कैजुअलिटी यहाँ पे देखी गई। रिपोर्ट आती है एनुअली, और कहा गया अब तो कम देखने को मिलता, 2010 से जो रिपोर्ट बन रही है और आज तक की रिपोर्ट को अगर हम मैच करें तो अब जो रोड एक्सीडेंट से लोगों की जो डेथ हो रही है वो कम हो गई है, 5.5% टू 1.9 हो गई है। ठीक है, गिर कम हो गई, फॉलन हो गया। रिस्क ऑफ द डेथ जहां पे है किसके लिए है? पेडेस्ट्रियंस के लिए, साइकिलिस्ट के लिए, अदर जो वल्नरेबल जो रोड यूजर्स हैं उनके लिए ज्यादातर देखी गई है। अब पूछा गया है बाराकुडा, बाराकुडा जो न्यूज में है रिसेंटली किस लिए है बताओ? बाराकुडा जो रिसेंटली न्यूज में है, क्योंकि अभी आपका अगला सेशन आने वाला है, इसका नाम क्या है? अगला आने वाला है आपका जो ग्राउंड कह सकते हैं, इसमें हम लोग बात करते हैं ग्रेनेड पॉइंट और लैंड माइंस का अगला सेशन जो मैं लेकर आ रहा हूं पैरामिलिट्री के ऊपर लेकर आ रहा हूं। अभी डिफेंस आपने पढ़ा, अगली बार पैरामिलिट्री के बारे में आप पढ़ेंगे। तो the barracuda sometimes appear in the news in the context of, पूछा गया किसके कंटेक्स्ट में होता है ये, जल्दी बता किसके कंटेक्स्ट में होगा ये। तो पूछा गया है ये एक आपका सोलर इलेक्ट्रिक बोट है। क्या है ये? सोलर इलेक्ट्रिक बोट है, फास्टेस्ट, इंडिया की fastest solar electric boat. Vivek Jaiswal बेटा कभी डी बताते हो कभी सी बताते हो, तो जो लोग सी बता रहे हैं गलत है। ये इंडिया की फास्टेस्ट इलेक्ट्रिक बोट है जो कि सौर ऊर्जा से चलने वाली है। ये कल के न्यूज में आपने देखा होगा, दिसंबर 14 जो न्यूज है आप देख रहे होंगे यहाँ पर, द हिंदू का न्यूज है ये, आप पढ़िएगा। और कहा कि India fastest solar electric boat Barracuda launch की गई है। अब ये देख सकते हैं बाराकुडा को लॉन्च कहाँ से किया गया, इसकी जो बनावट है वो देख सकते हैं। ये naval solar and electric boat जो आपका है लोकेट कहाँ पे करता है, ये आपका अरूर इन अलापोजा में, यहां से लॉन्च की गई है। और इको फ्रेंडली कह सकते हैं। आप जानते हैं वाटर ट्रांसपोर्ट हमारा सबके सबसे ज्यादा क्या है, जो हमारा वाटर ट्रांसपोर्ट है वैसे भी सबसे ज्यादा eco mode friendly mode of transport है, eco friendly मोड ऑफ ट्रांसपोर्ट है ये, तो आप तो इसको जानते ही होंगे। क्लियर है ना ये? चलो अब बात करते हैं with the reference of Indira Gandhi peace prize के बारे में बात करेंगे कि 2023 का किसको दिया गया है और इसकी पूरी कहानी है किसे दिया जाता है। तो ये 1986 में बिल्कुल शुरू किया गया, बात बिल्कुल सही है कि this award is started 1986 और कौन देता है? इंदिरा गांधी मेमोरियल ट्रस्ट देता है, बिल्कुल सही है ये। 1986 से इसकी शुरुआत हुई है, आप जानते हैं। और जॉइंटली अवार्डेड डैनियल बायबन और अली अब्दुल अवार्ड को दिया गया इजराइल फिलिस्तीन कॉन्फ्लिक्ट रेवोल्यूशन एफर्ट के लिए, तो दिया गया इनको। ये अलग काम करते हैं, ये अलग काम करते हैं। इजराइल फिलिस्तीन कॉन्फ्लिक्ट के लिए काम करते हैं ये दूसरे पर्सन और तीसरे वो। तो क्वेश्चन पूछा गया क्या सही होगा इसमें, देखो ध्यान से। तो कहा गया एवरी ईयर 1986 से दिया था इंदिरा गांधी जो आपका यहाँ पे फाउंडेशन उसकी नाम पे दिया था है ये। और डैनियल ओब्रायन फॉर द किसके लिए, म्यूजिक जो आपके कंडक्टर हैं, एंड पीस एक्टिविस्ट जो दिए गए work for more the amity among the Israel Palestine war, और jointly awarded for the Indira Gandhi peace prize disarmament और डेवलपमेंट के लिए। तो ये दोनों के दोनों पॉइंट में पहला पॉइंट भी सही था, दूसरा पॉइंट भी सही था, तो आपने दोनों चीज देखे होंगे। और इस अवार्ड के बारे में इतना आ सकता है कब से है, 1986 में दिया जाता है और एवरी ईयर होता है ये। तो 2023 का किसको दिया गया है? डैनियल बैरबोइम को, और यहाँ पे जो एक पीस एक्टिविस्ट है जिनका नाम है अली अबू अवाद को दिया गया है, ठीक है ना। अच्छा हाँ, नया सवेरा योजना जो आई है इसमें कौन सा कथन सही बताओ। नया सवेरा योजना का संबंध किससे है? नया सवेरा योजना आप लोग अगर नहीं जान पाएंगे तो बहुत मुश्किल वाली बात है, आप लोगों को पता होना चाहिए क्योंकि आपके फायदे वाली स्कीम है ये नया सवेरा स्कीम। क्योंकि मैं जानना चाहता हूं कि ये सारी स्कीम आपको कंफर्म है नहीं है। बहुत ही नॉर्मल सी क्वेश्चन होते हैं इसमें और पूछे भी जाते हैं। अब जैसे मैं बात करूं यहाँ पर कि नया सवेरा योजना क्या होती है, तो पहला है the scheme was launch by ministry of tribal affairs in 2007, तो ये बात गलत है। ट्राइबल अफेयर्स ने नहीं शुरू की थी, माइनॉरिटी ने शुरू की थी, मिनिस्ट्री ऑफ माइनॉरिटी ने शुरू की थी, अल्पसंख्यक मंत्रालय ने। माइनॉरिटी की आपकी आपकी जो क्या कहते हैं स्कीम है। और the candidate must belong to the schedule caste community, नहीं शेड्यूल ट्राइब कम्युनिटी नहीं होता, माइनॉरिटी कम्युनिटी होता है। माइनॉरिटी से बिलोंग, अल्पसंख्यक दल से बिलोंग करना चाहिए फॉर द स्कीम. ये क्या है, एग्जामिनेशन की तैयारी के लिए सरकार ने चलाई, तो इसमें कौन सा सही, दोनों गलत है, इसमें दोनों गलत हो जाएंगे। क्योंकि देखो ये स्कीम क्या है, Naya Savera scheme government initiative effort coaching support for the student of the minority community, और objective to the provide a special coaching for minority student to qualify the professional courses of the government competitive examination group A B C सब जो भी है। और कोचिंग और अलाइड स्कीम क्या है, एम्पावरिंग माइनॉरिटी कम्युनिटी, और स्टार्ट कब हुई 2007 से, बात बिल्कुल सही, लेकिन ये माइनॉरिटी के लिए था, स्पीड आपके एस सी एस टी के लिए नहीं है।
नहीं, सस्पेंड होने का मतलब होता है कि आप अपना एक्सक्यूज दे जाके, अपना जो बात है आपने ऐसा क्यों किया, सस्पेंड करने मतलब निलंबित कर देना, सेवा में नहीं रखना, और तब तक नहीं रखना जब तक आपको क्लीन चिट ना मिल जाए डिपार्टमेंट की तरफ से, तब तक के लिए। तो सस्पेंड होना मतलब आपको होल्ड पे डाल देना, आपकी सर्विसेज पे डाउट आ जाना होता है। और the free coaching alights scheme was targeting किसको, कब शुरू की गई है? ये 17 जुलाई 2007 को शुरू की गई, माइनॉरिटी वाज इनिशिएटेड कहा गया यहाँ पर। तो ये कोचिंग आपकी नया सवेरा स्कीम थी, ये बताया जाना होगा क्योंकि बहुत सारी राज्यों में अलग अलग स्कीम चलाई जा रही हैं। तो नया सवेरा स्कीम भी इसी का रीजन थी, माइनॉरिटी कम्युनिटी के लिए चलाई जाने वाली स्कीम, तो ये ध्यान रखेंगे, बड़ा इंपॉर्टेंट है। अच्छा, निम्नलिखित में से कौन सा राज्य भारतीय संविधान के अनुच्छेद 371 के विशेष प्रावधानों में आनंद लेता है? बताओ। 371 अलग है और देखो 371 ए बी सी डी अलग है, ऐसे होता है ना, ये अलग हो जाता है। तो ये चीज आप देख पाते हो। तो यहाँ पे कौन सा राज्य होगा? आंध्र प्रदेश होगा, गोवा होगा, मेघालय होगा, सिक्किम होगा। कौन कौन से राज्य 371 में आते हैं, जल्दी बताओ। ठीक है, देसी जाट समझ में आ गई बात बेटा। अब बताओ इसमें कौन कौन से राज्य आते हैं बताना होगा, 1 2 3 या सारे आते। देखो यहाँ पर ध्यान समझना, तो कहा गया देखो नागालैंड आएगा, असम आएगा, मणिपुर आएगा, आंध्र प्रदेश आएगा, सिक्किम आएगा, मिजोरम आएगा, अरुणाचल आएगा, गोवा आएगा, कर्नाटक आएगा। तो 371 में बहुत सारे आ जाते हैं। 371 में गोवा है, सिक्किम है, आंध्र प्रदेश आएगा कि नहीं आएगा? तो यहाँ पे आप देखेंगे आंध्र प्रदेश आपको देखने को नहीं मिल रहा है, तो आंध्र प्रदेश भी देखने को मिलेगा, अरुणाचल प्रदेश भी देखने को मिलेगा। तो सारे राज्य देखने को मिल रहे हैं नहीं देखने को मिल रहे हैं? मेघालय देखने को मिल रहा नहीं मिल रहा? तो मेघालय नहीं है यहाँ पर, तो मेघालय को कहा गया स्पेशल प्रोविजन में नहीं आता है। मेघालय जो है स्पेशल प्रोविजन में नहीं आएगा, तो ऑप्शन बचा क्या 2 3 एंड 4। अब देखो अलग से अगर 371 की बात करें तो केवल 371 की अगर बात करें तो इसमें महाराष्ट्र आएगा और गुजरात आएगा। और 371 सब आर्टिकल्स की बात करें तो इसमें अलग अलग राज्य भी आएंगे। तो यहां पे पूछा गया 371 अंडर पूछा गया ना, प्रोविजन अंडर 371 स्पेशल प्रोविजन है, तो उसमें बहुत सारे राज्य आएंगे। वैसे क्या होता है 371 किसके लिए है? ये आपका गुजरात और महाराष्ट्र के लिए है, लेकिन गुजरात के इसके अंडर में 370 ए बी सी डी अगर देखा जाए तो अलग अलग राज्यों के लिए है, स्टेट्स के। तो विदर्भ और महाराष्ट्र और कच्छ भी आता है। तो ये आपको ध्यान रखिएगा, ए से लेकर कहां तक है 370, जे तक है। तो हमने देखो ए से लेकर जे तक का यहाँ आपको दे दिया है, तो इसमें ये राज्य आते हैं। 371 में केवल क्या आता है, महाराष्ट्र गुजरात आता है। और 371 के अंडर में जो सब प्रोविजन में आपके अलग स्टेट भी आते हैं, ठीक है ना।
आ, वो 370 था, कश्मीर के लिए क्या था? 370 था, वो आर्टिकल 370 था, ये 371 की बात हो रही है। तो इसी के लिए तो मैं कहता हूं को आप करंट अफेयर पढ़ते समय थोड़ा ध्यान रखें कि जो बहुत लाइमलाइट में है उसके आने के चांसेस थोड़ा कम होते हैं, उससे जुड़ी हुई चीजों के आने के चांसेस डायरेक्ट नहीं होते हैं, जो जुड़ी हुई चीजें उससे क्वेश्चन आते हैं। तो इतना सभी को मजा आ रहा है, इतने में समझ में आएगी बात मेरी जो मैंने कहना चाह रहा था इतना देर से, वो क्लियर हो गया सबको। अब देखिए बात करते हैं पार्ट टू की, जो हमने कहा था कल करने के लिए, आज हम पार्ट टू लेकर आएंगे। इसका पार्ट टू में क्या है, देखो पार्ट टू है ये, और ये है हमारे जो लड़ाके जो कि आज पार्ट टू करने वाले। पार्ट टू में हम थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देंगे, लेकिन कम इन्फॉर्मेशन है आज, वेपन्स की कम इन्फॉर्मेशन है। आ, इन्फॉर्मेशन क्या है इसके कॉलेज की, एनडीए कहाँ पे है, पुणे खड़गवासला में है, आप जानते हैं। नई दिल्ली में नेशनल डिफेंस कॉलेज है। मिलिट्री एकेडमी कहाँ पे, देहरादून में, आप जानते ही हैं। Defence staff college Wellington Tamil Nadu में है। और आर्म फोर्सेस जहाँ पे आपके विपिन रावत जी जा रहे थे तो एक्सपायर कर गए थे प्लेन क्रैश में। और कहा गया है आर्म फोर्सेस मेडिकल कॉलेज कहाँ है, पुणे में है। इन्फेंट्री कॉलेज महू एमपी में है, ये महू जानते रहिएगा। और राष्ट्रीय इंडियन मिलिट्री कॉलेज कहाँ, देहरादून में, केवल थर्टी फाइव वैकेंसी है यहाँ पे। और बात करें हम यहाँ पे अगर आर्टिलरी कॉलेज कहाँ, तो देवलाली में है। और आर्मी ऑर्डिनेंस कोप कहाँ, जबलपुर में है। और आर्मी कैडेट कॉलेज कहाँ, एसीसी से बोलते हैं, ये देहरादून में बेटा। और बात करें कॉलेज ऑफ डिफेंस मैनेजमेंट कहाँ है, सिकंदराबाद में है। कॉलेज ऑफ मिलिट्री इंजीनियरिंग कहाँ पे है, किरकी पुणे में है। आर्मड कोर आपका सेंटर स्कूल कहाँ पे, अहमदनगर महाराष्ट्र में है। और कहा गया है कॉलेज ऑफ कॉम्बैट ये महू में है, ये भी एमपी पे है, एमपी में है। और आपसे चेन्नई ऑफिसर्स ट्रेनिंग एकेडमी कहाँ पर है, चेन्नई में है। और एक गोवा गया में खोली गई थी जो बंद होने जा रही है, 2011 में गया में ओपन हुई थी, ठीक है। तो इतनी चीजें आप जान गए इसमें। क्वेश्चन स्टार्ट करें आगे। क्वेश्चन के लिए सभी लोग रेडी हैं, ठीक है ना? बिल्कुल सही क्या बता दिया आपको, जानने के लिए अच्छी रही है। तो क्लियर है ना इतनी सारी चीजें? आगे चले, चलो आगे चलते हैं, क्वेश्चंस की तरफ बढ़ते हैं, क्वेश्चन की तरफ आएंगे। पहला क्वेश्चन बताओ इसके बारे में पूछा गया है यहां पर, क्या पूछा गया है कि which of the following first aircraft inducted by the Indian air force, जिसको हम नाम क्या देते पहले 1932 में हमारी इंडियन एयरफोर्स का नाम क्या था, रॉयल इंडियन एयरफोर्स नाम था। अब फिर से रिनेम करने का प्रोविजन प्रस्ताव आया है, लेकिन अभी तक हुआ नहीं है, ठीक है ना। क्लियर है? नंबर एक बताएं इसका क्या होगा, which of the following first aircraft inducted by the Indian air force, तो किसके द्वारा शुरू किया गया, तो कौन सा नाम था इसका, इसका नाम था वेस्टलैंड वापिती नाम था इसका। पहला हमारा जो एयरक्राफ्ट था इंडक्ट किया गया था इंडियन एयरफोर्स में, उसका नाम था वापती। क्या नाम था इसका, वेस्टलैंड वापती नाम था।
Who of the following was the first recipient of the Paramvir Chakra? आप देखेंगे लखनऊ में इनके नाम का एक गेट बना हुआ है, लखनऊ कैंट में इनके नाम का एक गेट बना हुआ, एंट्री गेट है लखनऊ में, उसका नाम है सोमनाथ शर्मा द्वार, सोमनाथ द्वार बोलते हैं। तो मेजर सोमनाथ शर्मा जो है पहले गैलेंट्री जो परमवीर चक्र पाने वाले इंसान थे और पहला परमवीर चक्र इन्हीं को मिला था। और ये वॉर टाइम में मिलता है, वैसे वॉर टाइम में सबसे पहले मिलता है ये, अदरवाइज ये मिलता है आपका कहां पर, पीस टाइम में सबसे बड़ा अवार्ड क्या होगा, अशोक चक्र होगा। अगर यही पीस टाइम की बात करें तो अशोक चक्र होगा। अच्छा बताओ यहाँ पर who of the following is the chief of army of the time Indo Pakistan 1971 war. अब कहते हैं इंडिया का चीफ कौन था? अभी आपने रिसेंटली मूवी देखी होगी सैम बहादुर, तो ये थे सैम मार्शल, जिसे कहते हैं फील्ड मार्शल एसएचएफ मानेकशॉ। तो आपके सैम बहादुर जो थे ये क्या थे, आपके फील्ड मार्शल थे पहले उस समय के, और ये आपके उस समय चीफ थे, और इन्होंने ही उस समय आपकी लड़ाई को पूरी सेना अध्यक्ष के रूप में देखी थी। At which of the following places was a new officer training academy join started in establish 2011? वैसे हमारी जो ओटीए है, ओटीए चेन्नई में है। वैसे ओटीए कहाँ पे है? चेन्नई में है। 2011 में कहाँ ओपन की गई? तो बिहार के गया में ओपन हुई थी, जो अब बंद होने वाली है <clears throat> बिहार के गया में, राइट। नेक्स्ट पे आते हैं, पूछा कि at which of the following places the Indian National Defence University कहां पर है? अभी मैंने बताया था इंडियन नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी कहां पे है, जल्दी बताना आपको कहां पे बनेगी। इंडियन नेशनल डिफेंस यूनिवर्सिटी कहां बनेगी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। और ये कहां बनेगी? गुड़गांव में। गुड़गांव कहां पे? हरियाणा में, जहां पे आपका सोलर अलायंस है, <clears throat> जहां पे वर्ल्ड का सोलर अलायंस आपने फ्रांस के साथ मिलकर शुरू किया वहां पर। इंडियन मिलिट्री ट्रेनिंग टीम पूछा गया है, पार्ट ऑफ द आर्मी पूछा गया कहां पर है ये। इंडियन मिलिट्री ट्रेनिंग टीम जो कि आपके इंडियन आर्मी के ऑफिसर्स जाते हैं वहां पर, इमट्रैट बोलते हैं। इमट्रैट क्या होता है, एमट्रेट क्या होता है? एमट्रेट कहां पे? भूटान में। ये कहां पे? भूटान में इंडियन ऑफिस जाते हैं आपका, वहां पे भूटान में है ये। इंडियन आर्मी काउंटर इंसर्जेंसी, ये आपका एनडीए में क्वेश्चन आ चुका है लास्ट ईयर, एनडीए में लास्ट ईयर क्वेश्चन आया था ये, आपने देखा होगा 2023 के पेपर में क्वेश्चन था ये आपका। काउंटर इंसर्जेंसी स्कूल वेरिंगटे में है ये, कहां पर है ये? वेरिंगटे में है काउंटर इंसर्जेंसी स्कूल। और हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर स्कूल कहां पे है? High altitude कहां पे होगा ये? तो ये कहां पे होगा आपका हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर की अगर हम बात करें तो हाई एल्टीट्यूड वॉरफेयर स्कूल होगा आपका गुलमर्ग में, ठीक है ना। नेक्स्ट बात करते हैं the commando unit of the Indian air force का नाम क्या है? इंडियन एयरफोर्स में जो कमांडो है, जैसे हमारे कोबरा कमांडो होते हैं कहां पर? सीआरपीएफ में। घातक कहां होते हैं? आर्मी में होते हैं ये। मार्कोस कहां होते हैं? नेवी में होते हैं। और वैसे ही गरुड़ कमांडो होते हैं ये, कहां पर? गरुड़ कमांडो होते हैं। एयरफोर्स के जो कमांडो फोर्स है उसका नाम है Garud. Where is the defence institute of advance technologies कहां पे है? Defence institute of advance technologies कहां पे एस्टेब्लिश किया गया, जल्दी बताओ। अब बंद कर रहे हैं उसको क्योंकि उसकी उपयोगिता उतनी समझ नहीं आ रही होगी इंस्टीट्यूट की ज्यादा। तो ये कहां पे होगा? पुणे में। एडवांस जो हमारा इंजीनियरिंग कॉलेज भी देखो, मेडिकल कॉलेज भी कहां पर है? Army institute of technology, army institute of medical science, दोनों के दोनों पुणे में है। आप जानते हैं पुणे भारत में रहने वाला दूसरे सबसे अच्छा शहर है, पहले नंबर पर हैदराबाद है, तो उसके बाद पुणे है। सैम नो वरुणा, सम नो वरुणा ये किसका मोटो है? आपको मैंने बताया था सम नो वरुणा किसका मोटो है? एयरफोर्स का नहीं, नव स्पर्श दीप्तम होता है, इंडियन नेवी का है। सम नो वरुणा क्या है? इंडियन नेवी का है। आपको मैंने कई बार बताया, सम no Varuna that is Indian navy. तो ये आपके हो गए सारे के सारे डायनामाइट या grenade point questions. I hope ये क्वेश्चंस आप लोगों ने काफी बेहतर किए होंगे, सभी को समझ में भी आएगा कि क्वेश्चंस का लेवल क्या है। तो जितने भी लोग यहाँ पे जुड़े थे, I hope सबको मजा आ रहा होगा इस सेशन के दौरान कि ये चीजें आपकी बेहतर थी। इसमें आपने काफी आ, देखा होगा। वरुण मतलब होता है पानी, जल देवता को बोलते हैं, समनो वरुणा को बोलते हैं, समुद्र देवता है, जल देवता को बोलते हैं। अब बात करेंगे जो नेक्स्ट हमारा डायनामाइट जो लैंड माइन को है हमारा टॉपिक, वह है पैरामिलिट्री फोर्सेस के बारे में जानेंगे कि हमारी पैरामिलिट्री फोर्सेस कौन कौन सी हैं, कौन कौन से ऑपरेशंस करती हैं ये, और किन किन जगहों पे इनको लगाया गया है, किस पैरामिलिट्री का काम कहाँ पे है, उसका एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ है, उसकी काम क्या है, ये सारी चीजें हम लोग जानेंगे यहाँ पर अगले सेशन में। आज के शाम के सेशन में आपको 6 से 8 में मेरा वीकली करंट अफेयर होगा, वहां पे आप जुड़ सकते हैं मेरे साथ। और ये है आपका जो हमारा टेलीग्राम चैनल, जहां पे आप मेरे कंटेंट और मेरे द्वारा कराए गए सभी सेशंस का लिंक आपको यहाँ पे मिल जाएगा और उसका पूरा कंटेंट मिल जाएगा। कोई डाउट आपके दिमाग में चल रहा है वो भी मैं आपको यहीं पर सॉल्व कर सकता हूँ, या मेरी टीम आपको पूरा यहाँ पे सपोर्ट करेगी हर एक चीज में। तो आज के लिए इतना ही रखते हैं मेरे दोस्त। I hope आपको ये सेशन काफी बेहतर लगा होगा। ओके, <clears throat> इंडियन कोस्ट गार्ड में तो आपकी जो एक क्लास होगी आपका defence wallah मेन चैनल पे होगी वो क्लास, ध्यान रखेंगे उस पर, और हम लोग उस पर बात करेंगे यहां पर, तो ध्यान रखेंगे उस पर। आदित्य पांडे कह रहे हैं इंडियन कोस्ट गार्ड का मोटो क्या है, जल्दी बताओ। इंडियन कोस्ट गार्ड का जल्दी बताओ मोटो भाई, इंडियन कोस्ट गार्ड का क्या है जल्दी से बता दो इनको मोटो इंडियन कोस्ट गार्ड का, ठीक है। कोस्ट गार्ड का मोटो तो बाउंड्री अच्छा करना है कोस्ट गार्ड का मोटो ऐसे, डोंट वरी। तो उसका है वयम रक्षामा है शायद, वयम रक्षामा होगा। कोस्ट गार्ड का मोटो है वयम रक्षामा, और defence wallah मेन चैनल पे होगी वहां पर। तो आदित्य पांडे तुम्हारा जवाब होगा बेटा वयम रक्षामा होता है कोस्ट गार्ड का मोटो। और यहाँ पे इसका है समनोवर्णा आपका किसका है, इंडियन नेवी का है। तो आज के लिए इतना ही, होपफुली सेशन अच्छा।